नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल स्टडी एरा में। आज हम लोग अपना लक्ष्य बिहार बीएड का एक नया न्यू वीडियो लेकर आए हैं। चैप्टर थ्री से रिलेटेड है, ये MCQ Part - 1 है। चैप्टर थ्री का Teaching and Learning Process है, ठीक है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और मैंने पहले ही आपको बता दिया है कि B.Ed first year and second year का क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो आप वहां पर जाकर हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं जितने भी first year and second year के स्टूडेंट्स हैं। CTET का भी क्लासेस मैं बहुत जल्द स्टार्ट करने वाला हूं। एक अलग स्ट्रैटेजी होगी जिस स्ट्रैटेजी के जरिए आप CTET exam को ईजिली क्रैक कर पाएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, which one of the following is related to learning. Learning से क्या चीज़ रिलेटेड है, ठीक है। Story telling, change in behaviour, lecturing, all of the above. मैंने क्वेश्चन को हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में दिया है ताकि जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं उनको हिंदी में पढ़ सके और इंग्लिश वाले इंग्लिश में, तो इसमें परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो ऑप्शन बी होगा, B is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, sorry. The emphasis from teaching to learning can be shifted by, शिक्षण से सीखने पर जोर किसके द्वारा स्थानांतरित किया जा सकता है, ठीक है। By first option adopting child centred pedagogy, encouraging rote learning, adopting frontal teaching, focusing and examination results. तो इसका आंसर हो जाएगा एडॉप्टिंग चाइल्ड सेंटर्ड पेडागोजी, जो आपका ए ऑप्शन है, A is the correct option, A is the correct option. बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र को अपनाना ही जो, अ, टीचिंग से लर्निंग की ओर एम्फेसाइज करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following learning is permanent. कौन सा लर्निंग हमारा परमानेंट होता है, रटते हुए, सुनने से, समझ से या देखकर। तो आप ही बता सकते हैं इसमें कि किस तरह का, अगर हम किसी भी चीज़ों को रटते हैं तो मैं भी भूल सकते हैं, सुनते हैं तो वो भी भूल, अगर लेकिन समझ के उसको सम, समझ के समझ जाएं उसको बाय अंडरस्टैंडिंग, बाय अंडरस्टैंडिंग तो हमारी आसान हो जाएगा हमारे लिए। तो option C is the correct one. Next question है कि which one of the following is not a method which should be use for presenting the subject matter while teaching. कौन सा मेथड जो है यहाँ पर विधि नहीं होगा, इसके बारे में पूछा गया है। तो इसमें कौन सा होगा, discovery, demonstration, supervise study, story telling. तो option A is the correct one और ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदी में भी मैं पढ़ देता हूँ। निम्नलिखित में से कौन सी विधि नहीं है जिसका प्रयोग शिक्षण के दौरान विषय वस्तु को प्रस्तुत करने के लिए किया जाना चाहिए, ठीक है।
तो डिस्कवरी ही एक ऐसा इसमें है जिसको हम लोग शिक्षण के दौरान यूज नहीं कर सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in the learning process mistakes are, सीखने की प्रक्रिया में गलतियां क्या कहलाती है? तो not very important, as important as success, more important than success, none of the above. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फा-, <clears throat> फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या हो जाएगा? B, as important as success. सफलता जितनी महत्वपूर्ण है, तो अगर हम सीखने की प्रक्रिया में गलतियां अगर हमारी होती है तो उससे हमें सीखना चाहिए। तो सफलता जितनी महत्वपूर्ण, ठीक है, तो B is the correct option, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि which of the following aspect is emphasised most in all teaching theories. निम्नलिखित में से किस पहलू पर सभी शिक्षण सिद्धांतों में सबसे अधिक जोर दिया गया है? पहला, classroom interaction, presentation of the content, presentation of the environment, inquiry of the knowledge. Classroom interaction, कक्षा की जो बातचीत है, इसमें सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया है, ठीक है। A is the correct answer, A is the sorry A is the यहाँ पे A is the correct answer, A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। A teacher never gives answer to question herself, she encourages her students to suggest answer, have group discussion, adopt collaborating learning. This approach is based on the principle. देखिए, कभी भी हम लोग क्लास में देखते हैं कि टीचर जो है कोशिश करते हैं कि कोई भी क्वेश्चन अगर हम पूछें तो बच्चे अब खुद से आंसर दें, इसलिए टीचर डायरेक्ट आंसर नहीं देते हैं, उसको इन्हेंस करते हैं, उसको प्रोत्साहित करते हैं ताकि वो आंसर की ओर पहुंच सके। तो कौन सा मेथड यहाँ पे हो जाएगा? Active participation, that is D. D जो है हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। सक्रिय साझेदारी जो है, सक्रिय साझेदारी ये होनी चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या है? What should a teacher do to develop children in a positive manner. एक शिक्षक को क्या करना चाहिए ताकि चिल्ड्रेन, बच्चे जो है पॉजिटिव मैनर में डेवलप कर सके। पहला ऑप्शन है encouraging good hobbies, motivating them to take rich diet, developing good reading habits, all of the above. तो इसका आंसर देखिए, इसमें इंकरेजिंग गुड हॉबीज, एक टीचर को बच्चे के लिए गुड हॉबीज को भी बताना चाहिए, जितनी भी हॉबीज है उसके लिए इंकरेज, प्रोत्साहित करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए कि अच्छा डाइट लो, खाने, अगर आप खाना अच्छे से खाएंगे, सही डाइट लेंगे तो आप स्वस्थ रहेंगे। डेवलपिंग गुड रीडिंग हैबिट्स, पढ़ने के लिए प्रोत्साहित करना, ऑप्शन सी भी सही है। तो इसमें हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? सभी ऑप्शन सही है, that's why D is the correct option. All are the characteristics of learning except, इन सभी चारों ऑप्शन में कह रहा है कि एक ऑप्शन है, सभी एक ऑप्शन को छोड़कर सभी जो है सीखने की विशेषता को बताते हैं। कौन सा ऑप्शन है?
क्वेश्चन नंबर 9 कौन सा ऑप्शन है? इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन को मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसको, इस क्वेश्चन को आप लोग, इस क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व करेंगे और मुझे आंसर देंगे, ठीक है। This question is for your, ये आपका क्वेश्चन आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। बाद में जब कुछ लोग आंसर देंगे तब मैं इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दूंगा। जो लोग भी आंसर देंगे उनका आंसर मैं कमेंट बॉक्स में उन्हें दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 10 कह रहा है teaching through a lesson plan is beneficial because, पाठ्य योजना के माध्यम से पढ़ाना लाभदायक होता है, क्यों? पहला ऑप्शन है a teacher can modify his own behaviour after evaluating his pupils, a teacher can achieve all the objective by adopting suitable strategies, teacher can complete his syllabus in time, या ऑल ऑफ द एबव। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसमें आपका हो जाएगा option number D is the correct one. क्यों? क्योंकि पाठ्य योजना के माध्यम से पढ़ाना क्यों लाभदायक है? तो पहला ऑप्शन है कि एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों का मूल्यांकन करने के बाद अपने व्यवहार को संशोधित कर सकता है। अगर हम पाठ्य योजना के माध्यम से पढ़ाते हैं तो हमें पता चल पाएगा कि हम कौन सी चीज़ें पढ़ा रहे हैं, कौन सी चीज़ें नहीं, कहाँ तक हमको पढ़ाना है, ठीक है। एक शिक्षक can achieve all the objective, क्या उसको पढ़ाना है उसको भी बता सकता है और वो अपना सिलेबस, सिलेबस भी टाइम पर कंप्लीट कर सकता है। इसीलिए हमारा ऑप्शन जो है डी होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 11 है कि which of the following is not an autocratic method, निम्नलिखित में से कौन शिक्षण की निरंकुश पद्धति नहीं है, ठीक है। पहला ऑप्शन है tutorial, second is the demonstration, तीसरा है स्टोरी टेलिंग एंड चौथा है ह्यूरिस्टिक। तो D is the correct one. D हमारा ह्यूरिस्टिक मेथड जो अनुमानी जो है अनुमान उसके बारे में कह रहा है, ये ऑटोक्रेटिक मेथड नहीं है। मैंने ऑलरेडी आपको ऑटोक्रेटिक मेथड के बारे में बता दिया है, ठीक है। ऑटोक्रेटिक मेथड के बारे में मैंने पढ़ाया हुआ है, आप ये मेरा जो वीडियो lecture है उसमें देखेंगे कि ऑटोक्रेटिक को मैंने पढ़ाया है या नहीं पढ़ाया, ठीक है। ऑटोक्रेटिक टीचिंग स्ट्रैटेजी में क्या था, मैंने बताया था कि ये टीचर सेंटर्ड मेथड है। ऑटोक्रेटिक क्या होता है, ऑटोक्रेटिक की अगर हम बात करें ये ऑटोक्रेटिक की, तो ये टीचर सेंटर्ड होता है, ठीक है। ये क्या होता है, टीचर सेंटर्ड होता है, है ना। और टीचर चाहते हैं कि उनका जो कंट्रोल है, टीचर का कंट्रोल जो है वो फुल कंट्रोल हो, किस पे, तो स्टूडेंट पे। यही ऑटोक्रेटिक, अ, टीचिंग स्ट्रेटेजी होती है, ठीक है। द-, इसमें क्या होता है, एक चीज और है इसमें कि इसमें स्टूडेंट्स को कम चांस दिया जाता है कि वो फ्रीली एक्ट कर सके, ठीक है, फ्रीली एक्ट कम कर सके। तो ये मैंने, ये मैंने इसका अच्छे से वीडियो lecture बनाया हुआ है, आप इस lecture को देखिए, you will get the, you will get each and everything whatever you required, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है कि the purpose of micro teaching, micro teaching का क्या पर्पस हो सकता है?
To learn and practice giving constructive feedback, सख्त प्रतिक्रिया देना, सीखना और अभ्यास करना, या second option to be use as a tool for teacher preparation, शिक्षक तैयारी के लिए एक उपकरण है के रूप में इसको जाना जाता है। तीसरा ऑप्शन है to build up confidence and skill in teaching, शिक्षण में आत्मविश्वास और कौशल का निर्माण करने के लिए, या ऑल ऑफ द एबव। ठीक है, तो माइक्रो टीचिंग, माइक्रो टीचिंग में ये चीज़ क्यों है ये भी मैं आपको होमवर्क के तौर पर आपको देता हूँ। जो भी इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे मुझे कमेंट कीजिए, और जो लोग कमेंट करेंगे I will give the answer. ठीक है, तो ये मैंने आपको एज ए एक स्किल एक, एक इसको सॉल्व करने के लिए आपको छोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कक्षा में अच्छा प्रदर्शन करने वाला बच्चा होना चाहिए। ठीक है, a child performing well in the class must be, कैसा होना चाहिए? तो प्रेज्ड होना चाहिए, गिवन रिवार्ड, रिकॉग्नाइज्ड या ऑल ऑफ द एबव। तो इसमें आपका होना चाहिए डी, उसको सभी कुछ मिलना चाहिए, उसे प्रेज्ड भी करना चाहिए, रिवार्ड भी देना चाहिए, रिकॉग्नाइज पहचाना जाना भी चाहना चाहिए, तभी वो हर बच्चे सोचेंगे कि मुझे भी क्लास में अच्छा परफॉर्मेंस देना है। पनिशमेंट क्या है? पनिशमेंट क्या है? तो पनिशमेंट पहला ऑप्शन है एक निगेटिव रीइंफोर्सर है, पॉजिटिव रीइंफोर्सर है, नॉट ए रीइंफोर्सर है, या नन ऑफ द एबव है। तो ये क्या हो जाएगा? ये एक ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा, एक प्रबलक बिल्कुल नहीं है, एक रीइंफोर्समर, रीइंफोर्सर तो है ही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है? Role of a teacher is necessary for the development of, teacher का रोल विकास के लिए शिक्षक की भूमिका क्या होनी चाहिए? पहला ऑप्शन है एजुकेशनल डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों का शैक्षिक विकास होना चाहिए। इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों का बौद्धिक विकास होना चाहिए। Third option emotional development of children, बच्चों का भावनात्मक विकास, या ऑल ऑफ द एबव। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत ही सरल क्वेश्चन है। ये मैं आप लोगों को फिर से एज ए होमवर्क देना चाहता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 है कि which of the following strategy is problem centred, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति समस्या केंद्रित है? पहला प्रोजेक्ट, दूसरा ह्यूरिस्टिक, तीसरा डिस्कवरी, चौथा ऑल ऑफ द एबव। तो इसमें प्रोजेक्ट मेथड भी है हमारा, तो इसमें कौन सा ऑप्शन, इसमें कौन सा ऑप्शन हमें देखना है? तो इसमें ऑप्शन हमारा प्रोजेक्ट मेथड भी हो जाएगा, ह्यूरिस्टिक भी हो जाएगा, डिस्कवरी भी हो जाएगा। It means D is the correct option, D is the correct option. Next question की बात अगर हम करें तो 17 क्वेश्चन है कि purpose of teaching method is the effective presentation of the subject matter while the purpose of teaching strategy is, इसका क्या आंसर हो जाएगा?
कह रहा है कि शिक्षण पद्धति का उद्देश्य विषय वस्तु की प्रभावी प्रस्तुति है, जबकि शिक्षण रणनीति का क्या उद्देश्य है। शिक्षण रणनीति, रणनीति के बारे में पूछा है, शिक्षण रणनीति का क्या उद्देश्य है। तो क्रिएटिंग कंडक्टिव लर्निंग एनवायरनमेंट, जी हाँ, सीखने के लिए अनुकूल माहौल भी बनाना चाहिए हमको, ठीक है। रियलाइजेशन ऑफ द ऑब्जेक्टिव, उद्देश्यों की प्राप्ति, बिल्कुल सही है। शिक्षण रणनीति क्या होनी चाहिए, उद्देश्य की भी प्राप्ति हमें होनी चाहिए ना। थर्ड ऑप्शन है increasing the interaction of the teacher and pupils, शिक्षक, ठीक है, तो शिक्षक और विद्यार्थियों के संपर्क में भी वृद्धि होनी चाहिए। तो ऑल ऑफ द एबव यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 में आ जाइए। 18 क्या कहता है कि in order to make story telling strategy a success what should a teacher do. इसमें कहानी कहने की रणनीति को सफल बनाने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। कोई भी कहानी है अगर बताना है तो उसकी रणनीति को सफल बनाने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। तो पहला है story should be made interesting by communication skills and gesture. तो जो स्टोरी है वो इंटरेस्टिंग होना चाहिए गेस्चर के अकॉर्डिंग भी, ठीक है, रोचक बनाना चाहिए उसको इशारों से, जैसे इशारा कर रहे हैं तो थोड़ा सा हंसी मजाक होना चाहिए उसमें, ठीक है। Natural sequence in the story should be maintain, कहानी में स्वाभाविक क्रम बनाए रखना चाहिए। सी ऑप्शन है कि characters, characters of the story should be properly elaborated and compare to the present life situation. देखिए कहानी जब भी हम लोग कहते हैं तो उस कहानी का जो उद्देश्य होता है कि उसके जो भी किरदार हैं उसको अच्छे से एक्सप्लेन किया जाए और वो कहानी आज के रियल लाइफ में जो आप बातें बताने जा रहे हैं उससे रिलेटेड हो, ठीक है, ऐसा नहीं कि कुछ भी बोल रहे हैं, तो उससे रिलेटेड होना चाहिए। तो इसमें तीनों ऑप्शन हमारा सही है, तो D is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the purpose of text book strategy, the purpose of text book strategy is, क्या होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक की रणनीति का क्या उद्देश्य है। तो to enable the pupils to have mastery over the subject matter, विद्यार्थियों को विषय वस्तु पर महारत हासिल करने में सक्षम बनाने के लिए पाठ्य पुस्तक का की रणनीति होनी चाहिए। किसी भी बुक को आप देखिएगा तो उसकी रणनीति यही होती है कि जो बच्चे पढ़ रहे हैं हमारे बुक को, वो उस चैप्टर में, उस अध्याय में उनको महारत हासिल हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है to complete the course in less time, क्या पाठ्य पुस्तक का एम ये होना चाहिए कि कम समय में कोर्स को पूरा करे, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है बोथ ए एंड बी और चौथा ऑप्शन है डी। तो यहाँ पर जो सबसे सुटेबल है ऑप्शन वो ए हमें सही ऑब्जेक्ट, ऑप्शन लग रहा है कि किसी भी पाठ्य पुस्तक का ये उद्देश्य होना चाहिए कि जो भी अध्याय या जो भी टॉपिक है वो टॉपिक या सब टॉपिक है उसका उद्देश्य यही होना चाहिए कि जो विद्यार्थी है उनको उस विषय में, उस टॉपिक में महारत हासिल हो जाए। तो यहाँ पे ए हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि all of the following are needed to achieve learning objective except, इन सभी में सीखने के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित सभी आवश्यक हैं, एक को छोड़कर कौन सा है उसको हमें फाइंड आउट करना है। तो पहला ऑप्शन है selection of suitable teaching tactics, क्या ये है? दूसरा है मतलब उपयुक्त शिक्षण रणनीति का चयन होना चाहिए। दूसरा है सिलेक्शन ऑफ सूटेबल स्ट्रैटेजीज, उपयुक्त रणनीतियों का चयन भी होना चाहिए, ये भी सही है, ये भी होना चाहिए। Use of suitable audio visual aids, उपयुक्त श्रव्य दृश्य साधनों का प्रयोग भी होना चाहिए। तो इनमें से तो कोई ऑप्शन वैसा नहीं है जो कि हमें लगता है, ठीक है। तो डी इनमें से कोई नहीं होगा, D is the correct option, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट क्लास में हम फिर और भी इसके आगे की videos लाएंगे, ठीक है। तब तक स्टडी एरा को की तरफ से सभी को धन्यवाद, thank you. बने रहिए स्टडी एरा के साथ और like and share and subscribe जरूर कीजिए ताकि आपको latest notification B.Ed exam and specially question answers, MCQs and जो भी रिलेटेड हैं, CTET का भी मैं बहुत जल्द लाने वाला हूं और मैं जीके जीएस से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें लाने वाला हूं जो बहुत कम समय में सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you and have a nice day.